नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं पेजे नेुज मैं प्रवेन नाविक आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों अश्वक्त हम म levels हैं गोरखपुर में और आप देख सकते हैं गोरखपुर अगर एरिया की बात करे तो इस एरिया का नाम है मदनपुरा यहाँ पे एक दुकान है आप देख रहे हैं यह देखिए यहाँ पे फुलकी चाठ यह सब समोसा बनाया जाता है और इसी दुकान से एक महिला की अगर बात करें समाज के लोग लज्जा का भी ध्यान देना है लेकिन कहा जाता है न कि एक जुनून अंदर है काम करने का यहीं दुकान से बिलॉंग करती है नीशा जी आप देख सकते हैं लाइब तस्वीरे यह नीशा जी है और आपको बताते हैं कि यह यूटूब चैनल पर काम कर रही है और इनी से हम खास बात चीत करने के लिए थोड़ा से दिखाने के लिए का आप बताईए दुकान है आप लाइक तस्वीरे देख सकते हैं इनके घर वाले बहुत बिरोध करते हैं कि यह बीडियो ना बनाएं लेकिन तब भी यह बीडियो बना रही है और इनका सोच है कि य के बारे में खुश समझेंगे यह देख रहे हैं यह भी दुकान है इनका और इसे क्या रोजी रोटी है कैसे चलती है परिवार में क्या सिती है सब बात चित करने की कोशिस किया जाएगा तो सबसे पहले बहुत-बहुत पीजी नियूज पर आपका स्वागत है नमस्कार प करें जिए सस्क्राइब कमेंट लाइक चो एक चोटा सा ही लाइक लेकिन जरूर मतलब उसमें कमेंट करिए कुछ चोटा सा ही करिए लेकिन करिए तो रजर निशा जी आप यह बताईए कि आप आपके पास तीन बच्चे भी हैं दुकान है आपकी तो यह तमाम प्रकार की चीजें एक कैसे आप मैनेज करती हैं और कब आपको टाइम मिल जाता है वीडियो बनाने के क्या सोच है अप एडियो से पर्मा माने अबींुआ कर मतलब कर भी हां करे वहुंज हुआ व कि अच्छा काम करें लोग तो मुझे बहुत बुरह करते हैं कि पागल हो गई है वीडियो बनाती है और आरकेश्टा में जाएगी और मतलब ऐसे उल्टा सिधा बहुत-बहुत मुआम परकार के ताने सुनने पड़ते हैं सुबह भी काल आया मेरे रिष्टेदार से कि मतलब वीडियो मत बनाया करो बहा lore देखेंग भाभी देखेंगे क्या वह लेंगे लेगी उनकी की बात नहीं सुनती ब्स अपनी मर्जी से वीडियो बनाये हूँ बनाती हूँ और किसी के काने पर मतलब में नहीं जाओंगी और बनाती रहोंगी मंसाने डर्ती किटिने सपस्क्राइबर है हमारे इसमें जरूर एक मतलब हर रोज एक दो गंटा टाइम निकाल करके मैं अपना वीडियो बना लेती हूं अच्छा निशा जी एक सवाल और है कहां से आपके मन में विचार आया कि हम यूटूब पर आया और वीडियो बनाया यह कब आपके मन में पहली बार ख्याल आया और आपने कब सुरुगात की यूटूब सर हम यूटूब मतलब यूटूब चैनल तो बना था लेकिन मुझे पता नहीं था कि मतलब क्या होता है इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता था और मेरी एक सिष्टर है साईजनाम रहती है तो वही बताए कि मतलब यूटूब में वीडियो बनाओ और उसमें मतलब वी करने वाला वीडियो है मुझे क्या पता कि मतलब ये क्या होगा मैं तु संच मैं जान रही थी कि बस ये ताइम पास वाला कि वल है हा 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 इस से टाइम पास करे करते हैं लोग और ऐसे पना एक ऐसन नहीं होता तो मुझे बहुत खुसी हुई कि मुझे लोग कितना चाहर रहे हैं अधर मेरा घरगर वीडियो चलता है हाम जिस गली जाती है, इस एरियो में और कोई यूटूबर नहीं है bang नहीं है लेकिन मैं अपने Mg ARIA Jahren पढती हूं तो सब लोग गाली और मेरे वीडियो का इंतिजार भी करते हैं हा तो दो बनिया के नाम पर कलंग बीडियो बनाती है और देखना भी चाहती है ह। कितनी माता हैं, फिर भी मुझे बहुत खुशी है, बनियक नाम पिकलां के वीडियो भी देती है, हाँ, सरे, वाद देख लिजिए, माईला हो के हाउसल अपना नहीं छोड रही है, और बाबु ए बड़ा बाबु ए मेरा हमेशा साथ देता है, अधर आजा, यही कैमरा करते है इनका क्या नाम हो आपका, सुभाम, सुभाम किस क्लास में हो, फिर शिक्स, हाँ, अच्छा मम्मी तुम्हारी यूटूब पर आती है, बहुत सारे लोग देखते हैं, कैसा लगता है तुमको ठीक लगता है, हाँ, ठीक लगता है, अच्छा तुम गाना उना गाते हो, हाँ गाना तो हमारे दर्सकों क्या बात है, कोई भी गाना गा दो, क्या बात है, तेरी मेरी, तेरी मेरी, तेरी मेरी कहानी, क्या बात है, और कोई गाने है, हाँ, कोई भोश्पुरी सुना, तो भोश्पुरी का प्रचलन जादा है गुरखपुर में, बाणी सबसे जाकास हम तो पूरा बवाल करा दिया है ये गाना पूरा पूरा प्रेंडिंग में चल रहा है इस समय इस पे क्या कहोगे अच्छा इड़ा इसमित उप्रेंट इस अच्छा पता लेकर बालक को सारी चीजे पता है और यह निसा जी है और इस प्रकार से लिए पूरा पर चुट काते आर गरीबी तो बहुत जुलिए मेरे पती जो है यह और पहले मसल पठी खूरमा लेकर करके गांगा जाते थे जहां, पास के भरवली गाओ की मैं हूँ, अच्छ हैँ यहां रूम लेकर के रहते हैं, दोस्तो आप देख रहे हैं इन के इस्टेटे घर जाते हैं तो मेरे घर वाले मुसे दूर भागने लगती हैं, कि मैं वीडियोमे आ जाओंगी तो मेरा बहुत बदलामी होगा, सब ढाता नहीं उतना तो मैं घर पर अपने जाती हूं यूश्क तो मेरे पता थे मतलब ऐसी जब दियात में ऐसी जाते थे तो कभी सो रुपय और कभी नेशसे बेशते थे और गाम सोचे की और कहीं रूम ले ली प्वाईय क्या नाम हो आपका यूट इसी चाहे नाव कल आकोम जो में आपको कुछ है पर एक समझितीन इसाथ है आप आपको क्यों क्यों चेमिय्स और अब कुछ है काम लें कर रही हैं साथ में बना रही है बनाने दे और हुसला बढ़ रहा है और मुझे सार उम्मीद है कि मैं बहुत जल्दी काम्याब हुएंगे बहुत जल्दी मतलब और मेरे साथ देने वाले इस गाउं के बहुत हैं चलिए आपको बता दें ये निशा जी है और आप जाये निशा अब बता दें कि दोस्तों गरीबी गरीवी की हालात की अगर बात करें तो आप निशा जी की लाइब तस्वीरे देख रहे हैं किस परकार की वीडियो बनाती है और यह इनकी दुकान है यह बच्चा है और एक लड़की भी है इनके पास और एक लड़का और है इधर आओ ये भी देखिए, ये भी इनका सपोर्ट करते हैं, आप तस्वीरे देख रहे हैं, हम आपको अपने वीडियो में दिखाने का प्रयास इसलिए कर रहे हैं, कि एक गरीब तपदे के लोग किस प्रकार से यूटूब पर अपने करियर को बनाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग अ हमारा भी कभी इंटर्वियो करिये, तो हम गोरकपुर जा रहे थे एक जगह इंटर्वियो करने, रास्ते में इनका घर पड़ता है, मदनपुरा में, तो हमने सोचा कि निशा जी का भी अपने चैनल पर इंटर्वियो आप लोगों को दिखाते हैं, तो आप लोग दोस्तो जाए निशा गोरकपुरिया चैनल को आप लोग विजिड करिये, जादस जादा इनको प्यार आसिरबाद दीजिए, क्योंकि आपके प्यार आसिरबाद के वदवलत ये आगे काम कर पाएंगे, जब आप एक लाइक और एक कमेंट करते हैं, तो इनको होसला बढ़ता है अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, अरे चाहेंगे लास्ट सवाल है हमारे दर्सकों से आप क्या कहना चाहेंगे, जानता का सपोर्ट चाहिए और उनका प्यार दुलार चाहिए और मेरे निशा गुरकपुरिया चैनल को आगे बढ़ाईए अबस यही मेरा एक तोुए चैनल को किया है, यहीं आप टूब द्रताइब दर्सकों और संपीक और ढ़ाईख साल कुर्ट कि यूटूब पर काम करने के लिए तो सबसे पहले उसको ताने सुनना पड़ता है यह कंफर्म है लेकिन जैसे वह अपने आपको एक मुकाम हासिल करती इसी जोपड़ी से जब आप निकल कर इसी दुकान से निकल कर जब यही अपनी फोर वीलर खड़ी करेंगी यूटूब क आप olması आएंगे मिलने लिए आप से आएंगे मने के लिए आप से आंगे ब्लोग बनवाने के लिए तब उस समय आपको बहुत गर्व महसूस होगा बहुत बहुत कर्ब महसूस होगा और मैं घमंड भी नहीं करूंगी कोई भी मेरे पास आएगा तो मैं उसको इज़त यही तो सब लोग कहते हैं लेकिन घमंडवा बदोवा में आता है नहीं सर हम ऐसा कभी नहीं करेंगे आपको आपको मैं फिर अपने चैनल पर बुलाओंगी और फिर मैं आपको इंटर्व्यू मतल थोड़ा आगे बढ़ जाओंगी फिर बुलाओंगी दूंगी और देख ली और उसका इज्जत करूंगी तो दोस्तों आप देख रहे हैं यह लाइब तस्वीरे में दिखाने की कोशिस कर रहा हूं गोरकपुर से मदन पुरा छेतर में और आपको बता दें कि आप जाहिए निशा जी के चैनल को विजिट करिए और जादा जादा प्यार दीजिए द दोस्तों फिर से एक नेस्ट वीडियो में और एक नई ख़बर के साथ तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत जय हिंद जय भारत